हेलो दोस्तों, तो यार देखो आज ना मैं realistic Grapes बनाने की कोशिश करूँगा, ठीक है। अब देखते हैं कैसा बनता है ये, और वीडियो देखते रहो और एंजॉय करो मेरी वीडियो को, ठीक है। देखो मैं कलरिंग स्टार्ट करने से पहले पहले ना तुम्हें कुछ चीज़ें बता दूंगा जो कि तुम्हारे आगे कलरिंग में बहुत काम आएंगी, ठीक है। देखो इसमें ना ज़्यादातर मतलब तुम यूज़ करना ब्लैक, ये डार्क वॉयलेट है, और फिर लाइट वॉयलेट, मतलब जो सिंपल वॉयलेट होता है वो, और वाइट, ये यूज़ करना है। अब देखो जैसे कि मैंने तुम्हें हाथ दिखाया था ना कि हाथ थोड़ा सर्कल राउंड राउंड में चलाना है, वैसे वैसे राउंड में चलाना है तुम्हें हाथ। देखो मैं राउंड राउंड में चला रहा हूँ, देखना, देखो ऐसे राउंड राउंड में ऐसे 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 चलाना है तुम्हें हाथ, ठीक है। और फिर उसके बाद जैसे डार्क वाला उधर करना है, फिर उसके राइट में लाइट वाला, और उससे राइट में जहाँ तुम्हें वाइट मिक्स करना होता है ना, वहाँ पे बिल्कुल तुम्हें मतलब जो वॉयलेट सिंपल लाइट वाला होता है वो करके फिर वाइट मिक्स कर देना है तुम्हें, ठीक है। और देखो मैं पूरे Grapes पे ना सेम ही शेडिंग दूंगा, ठीक है। बस कहीं वाइट कहीं और, बस वाइट की मतलब शाइन कहीं और, और आएंगी, बाकी बस सेम ही दूंगा। तुमने देख ही लिया होगा वैसे थंबनेल में, ठीक है। अब देखो जैसे जैसे देखो मैंने सबसे पहले ना बीचों बीच, अ, डार्क वॉयलेट करा है, ठीक है। उसके बाद लाइट वॉयलेट उस कोने में करा है, और उसमें ना थोड़ा थोड़ा सा मतलब वॉयलेट आगे फैलाया है मैंने, ठीक है। अब देखो ये डार्क वॉयलेट है, इसमें हल्का सा मैंने वाइट मिक्स कर दिया है कोने पे, जैसे कि देख रहा हूँ, देख लो तुम, ठीक है। और देखो हाथ में कैसे चला रहा हूँ, तुम इसका भी ध्यान दो कि हाथ कैसे चला रहा हूँ। और ना मैंने बीचों बीच देखो ब्लैक यूज़ करा है, क्योंकि ब्लैक इसलिए यूज़ करा है क्योंकि वो ना डार्क मतलब डार्क कलर तुम्हें बीचों बीच करना है, ठीक है। और उसके बाद आगे लाइट मिक्स करना तुम्हें उसमें वॉयलेट, और उसके बाद और उससे भी लाइट वॉयलेट, मतलब दो शेड के वॉयलेट होंगे तुम्हारे पास, एक डार्क वॉयलेट होगा, एक सिंपल वॉयलेट होगा। अब देखो मैं ना यहाँ पे कैसे कैसे हल्का हल्का बिल्कुल हाथ, बिल्कुल प्रेशर ना डाल के हाथ पे मतलब वॉयलेट कलर कराया, और फिर उसके बाद वाइट मिक्स करा उसमें। ये चीज़ देखो, देखो यार मैंने राइट में हल्का सा वाइट छोड़ा हुआ है ना, तो उसके आसपास ना तुम्हें देखो वॉयलेट कलर करना है, जैसे देखो मैं कर रहा हूँ हल्का हल्का वॉयलेट कलर, ठीक है। और फिर उसमें वाइट मिक्स करो ऐसे, ठीक है, इस प्रकार से। देखो तुम्हें ना यहाँ पे हल्का सा वाइट को ना गायब करना है, तो उसके लिए ना तुम ऊपर जैसे मैं हल्का हल्का बिना प्रेशर दिए वॉयलेट कलर कर रहा हूँ, तुम्हें भी वैसे करना है, और उसे हल्का हल्का मर्ज कर दो फिर। और देखो यहाँ पे ना ब्लैक कलर करा है मैंने पहले, और उसके बाद उसमें डार्क वॉयलेट मिक्स करा है। उसके बाद ना यहाँ पे थोड़ा सा देखना, मैं ब्लैक करके ना हल्का पर्शियन ब्लू मिक्स करूँगा इसमें, देखो ऐसे। और फिर ऊपर हल्का सा वॉयलेट मिक्स करूँगा, ये डार्क वॉयलेट ही है, ठीक है। और फिर उसके बाद इसमें वाइट मिक्स कर दूँगा, देखो। और वाइट तुम्हें आगे तक नहीं ले जाना, बस वहीं वहीं मिक्स करना जहाँ पे तुम्हारा था, और उसके थोड़े थोड़े से मतलब अपने साइड वा-, साइड वाले कलर्स में, ठीक है। अब देखो अब सेम सारे सारे के जितने भी जितने भी Grapes बनेंगे ना सारे उसी तरीके से बनेंगे, बस कहीं वाइट डार्क करूँगा, कहीं वाइट लाइट करूँगा, और वाइट की जगह कुछ और होंगी, जैसे शाइन कभी किसी में कहीं और, किसी में कहीं और, तो बस ये सारे चेंजेस हैं। जैसे देखो इसमें ब्लैक करा मैंने, अब डार्क वॉयलेट कर रहा हूँ मैं, ठीक है। और उसके बाद लाइट वॉयलेट करूँगा जो आसपास है, देखो अब लाइट वॉयलेट वाइट जहाँ पे वाइट करने वाला हूँ मैं उसके आसपास डार्क मतलब लाइट वॉयलेट करा है, और उसके बाद देखो अब वाइट मिक्स कर दिया मैंने। सेम इधर भी यही करूँगा, देखो डार्क वॉयलेट करा, अब हल्का सा पर्शियन ब्लू, कहीं कहीं तुम खुद ही मतलब अलग-अलग थोड़े से कलर कर सकते हो, जैसे पर्शियन ब्लू कर दिया मैंने हल्का वहाँ। अब देखो वाइट गोल गोल करूँगा, देखो राउंड राउंड चलाऊँगा, देखो ऐसे ऐसे करके हल्का हल्का राउंड राउंड करके, ठीक है, आराम से ऐसे, ठीक है। तो ये तुम्हारा ये वाइट हो जाएगा, मतलब ये वाला एरिया ऐसे हो जाएगा। अब देखो, अब मैंने जैसे राइट साइड ना देखो तुम्हें सेमी सर्कल सा मैंने वाइट छोड़, अरे अरे ये बता देता तुम्हें, देखो ये कॉटन के यूज़ से ना बहुत, मतलब कॉटन जैसे मैं कर रहा हूँ ना बहुत प्यारा होता है, इससे मतलब बहुत अच्छा मिक्सिंग बहुत अच्छी आ जाती है। तो ना तुम्हें मतलब मिक्सिंग देने के लिए तुम्हें ये चीज़ करना है। अब देखो कितना प्यारा लग रहा है ये, तो ये चीज़ ऐसे करते हैं, ठीक है। अब देखो मैंने ना जैसे वहाँ पे राइट साइड ना सेमी सर्कल सा छोड़ा हुआ था ना, तो वहाँ पे तुम्हें ना जैसे कलर्स बहुत अच्छी तरह यूज़ करने हैं, जिस प्रकार मैं कर रहा हूँ ना, देखो जैसे मैंने वो करा और वहाँ पे राउंड राउंड देखो, देखो जैसे वाइट में राउंड राउंड चला रहा हूँ तो तुम्हें बिल्कुल वैसे चलाना है, ठीक है। और देखो मैंने कैसे पर्शियन ब्लू करा था और उसे आगे खींचा। अब देखो कॉटन का यूज़ करो तुम, ठीक है, ईयरबड जो आता है ना तुम्हारा वो उसका यूज़ करो। अब देखो इसमें मैं ब्लैक करके थोड़ा थोड़ा मिक्स कर दूंगा उसमें, देखो ब्लैक करा, अब देखो मैं इसमें पर्शियन ब्लू मिक्स कर रहा हूँ, ठीक है, तो ये हो जाएगा मेरा, ठीक है। पर्शियन ब्लू या फिर तुम वो डार्क वॉयलेट भी डार्क, डार्क वॉयलेट भी यूज़ कर सकते थे, ठीक है। तो कुछ भी यूज़ कर लो, क्योंकि डार्क वाले में ज़्यादा कुछ कलर का डिफरेंस पता नहीं लगता, बस तुम्हें ना ये दिखाना होता कि वो एरिया डार्क है, ठीक है। अब देखो यहाँ पे भी मैं नीचे पहले ब्लैक कर रहा हूँ और उसके बाद उसमें देखो डार्क वॉयलेट मिक्स करा, फिर लाइट वॉयलेट मिक्स करा, ठीक है, और फिर उसके बाद डार्क वॉयलेट वहाँ कर रहा हूँ मैं, और फिर अब देखो इसमें लाइट वॉयलेट और डार्क वॉयलेट ऐसे ऐसे मतलब करके तुम ध्यान से देखो बस मैं कलर कौन कौन से यूज़ कर रहा हूँ, ठीक है, साथ के साथ। अब ना तुम्हें मेरे ख्याल डिफरेंस पता लग गया होगा, जैसे देखो ये डार्क वॉयलेट करा मैंने और फिर मतलब सॉरी वो लाइट वॉयलेट था, ये डार्क वॉयलेट। अब देखो अब ये पर्शियन वॉयलेट पर्शियन ब्लू है, ठीक है। तो ये सारे मतलब ये सारे कलर मैं चेंज करता जा रहा हूँ, तो तुम्हें देख के ज़्यादा पता लगेगा। थोड़ी स्पीड है इस वजह से मैं बोल नहीं पा रहा जल्दी जल्दी, पर समझ जाओ, ठीक है। <laughs> देख देख के पता लग रहा होगा तुम्हें कि कौन सा कलर कलर्स यूज़ कर रहा हूँ मैं, ठीक है। अब देखो ऐसे ऐसे मतलब आ जाएगा तुम्हें, ठीक है। और जहाँ जहाँ मैं वाइट जैसे जैसे कर रहा हूँ सारे ग्रेप सेम ही तरीके से बनेंगे, ठीक है। कोई मतलब ये नहीं है कि आगे मतलब कोई <laughs> अलग ही हो जाए, बिल्कुल मतलब उसमें अलग ही कर दूँ, ठीक है। और जो जो थोड़े मतलब जिसमें कुछ अलग चीज़ है ना वो वो सारे Grapes मैंने बहुत अच्छी तरीके से दिखाए हैं, ठीक है। तो तुम देखते रहो वीडियो और समझते रहो, ओके। और बनाओ ज़रूरी है, ठीक है, क्योंकि मैंने और इसमें ये पता है अभी तुम्हें आगे जाते जाते तुम बोलो यार क्या बेकार लग रहा है, लेकिन आगे जाते जाते ना ये बिल्कुल ना रियलिस्टिक लगेगा देखना आगे, ठीक है। देखो कॉटन का ऐसे यूज़ करते हैं, ठीक है। जहाँ जहाँ जैसे तुम्हारा वाइट और जो साइड वाला वॉयलेट है ना वो दोनों जहाँ मिक्स हो रहे होंगे ना, बिल्कुल उस जगह कॉटन को लाओ और आराम से बिल्कुल हल्का हल्का रब करो, थोड़ा सा प्रेशर देना है और फिर रब करना है, तो वो तुम्हारा वैसे हो जाएगा। और जहाँ देखो जैसे अभी मैंने यहाँ ब्लैक यूज़ करा तो ब्लैक ऐसे यूज़ करना है तुम्हें वहाँ वहाँ, ठीक है। अब देखो अब यहाँ पे जैसे मैं पहले मैंने वॉयलेट करा, उसके बाद हल्का सा ब्लू करा, तो ये दोनों कलर मिक्स करे मैंने, तो खुद से ध्यान दो। वैसे तुम जैसे जैसे मैं कर रहा हूँ ना वो वो देख के करते चलो तो तुम्हारा सेम बनता जाएगा, तुम्हारे सेम Grapes बन जाएंगे, ठीक है। क्योंकि oil pastel की कलरिंग बहुत आसान होती है, मतलब बहुत आसान नहीं होती, अगर तुम्हारी प्रैक्टिस हो रखी है तो तुम्हें आसान लगेगी, और नहीं रख-, नहीं हो रखी तो कर लो <laughs> ठीक है।
देखो मैं सारे Grapes ना सेम तरीके से बना रहा हूँ, ये चीज़ देख लो तुम, ठीक है। तो तुम्हें ना अब चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, बाकी Grapes खुद कर लेना देख के, ठीक है, जैसे जैसे मैंने करा है, ठीक है। अ, क्योंकि वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी बन जाती है अगर मैं सारे Grapes दिखाता, और मेरा मेन एम था कि ना तुम्हें मतलब ये समझा दूँ कि असल में ये कलरिंग करते कैसे हैं, ठीक है, Grapes की कलरिंग कैसे करते हैं, तो वो चीज़ शायद तुम अब तक समझ गए होगे। तो बाकी तुम Grapes खुद ही बना लेना, ठीक है, देख के, मतलब मेरी ड्राइंग से, मतलब मेरी जो मैंने ड्राइंग पेंटिंग कर रखी है, ठीक है, कलरिंग कर रखी है, ठीक है, तो उससे तुम देख के बना लेना। और बाकी अब मैं ग्रीन का बता देता हूँ। जैसे देखो मैं ना ग्रीन कहीं कहीं डार्क कर रहा हूँ जहाँ पे ना तुम्हारे Grapes आ रहे हैं, तो मतलब उसकी थोड़ी सी शेडो पड़ रही होगी, इस वजह से मैं वहाँ पे डार्क कर रहा हूँ, ठीक है। और जहाँ पे मतलब डार्क नहीं कर रहा वो बाहर वाला एरिया है, ठीक है। और वैसे तुम्हें थोड़े से पीले पत्ते, थोड़ा मतलब ग्रीन, वो सारी चीज़ें दिखानी होगी, क्योंकि जहाँ से पत्ते सूख जाते हैं वहाँ पे तो पीला ही हो जाता है ना, इस वजह से, ठीक है। देखो अब मैं ये सारे Grapes कैसे बना रहा हूँ, बहुत ईजी है यार ये, बहुत ज़्यादा। अब देखो यहाँ पे ना ये, ये थोड़ा ना डिफरेंट ग्रेप है, तो इसमें बता देता हूँ मैं तुम्हें। देखो पहले तो ऊपर वाले की हल्की सी परछाई नीचे देने के लिए ना मैंने ना वो मतलब हल्की सी शेडो आ रही है तो डार्क कलर करा है उसमें वहाँ पे, ठीक है। और उसके बाद देखो अब मैं कैसे मतलब ब्लैक कलर करा था, ठीक है। उसके बाद हल्का हल्का उसमें लाइट, अ, लाइट वॉयलेट यूज़ करो जो होता है, ठीक है। और फिर उसके बाद उसमें मतलब नेवी ब्लू यूज़ करा था मैंने, फिर वाइट मिक्स करा, तो ये सारे कलर यूज़ करो, ठीक है। अब देखो अब ये बैकग्राउंड कैसे करूँ मैं, बिल्कुल ना पहले वो कर दिया मैंने, और फिर उसके बाद ना जैसे बैकग्राउंड कर दिया सिंपल बेस सेट कर दिया आराम से, ठीक है। उसके बाद मैं उसके ऊपर देखो बिल्कुल ना लाइट पकड़ा रहा हूँ मैं उसको, मतलब कलर को, और फिर करा मैंने वो, ठीक है। कलर पे ज़्यादा प्रेशर नहीं डालना उस वक्त, और जो तुम बेस सेट करते हो उस वक्त कलर पे प्रेशर डालना है। जो मैंने तुम्हें तरीका बताया था ना, हाथ को बिल्कुल राउंड राउंड चलाओ हल्का हल्का, ठीक है, तो वैसे वैसे करके, ठीक है, वो चीज़ वो वैसे होगा। अब देखो तुम्हें सारी चीज़ें मतलब जैसे जैसे मैं कर रहा हूँ तुम मेरे साथ करो। इस पर देखो प्रेशर डाल के करना है, और जब तुम ऊपर कुछ बना रहे हो मतलब उसके ऊपर कुछ सेट कर रहे हो तो उसमें प्रेशर बहुत कम डालना है। देखो ये, ये चीज़ कर रहे हो तो ये प्रेशर डाल के करना बिल्कुल, ठीक है। जैसे देखो मेरे कलर भी निकल जाते हैं प्रेशर करते डालते डालते, बहुत सारे टूट जाते हैं, ठीक है। साइड तुम पड़े हो देख ही रहोगे कलर <laughs> टूटे टूटे से, तो ये मतलब तुम्हारा हो जाएगा। अब देखो कितना अच्छा रियलिस्टिक लुक आने लग गया ना। अब मैं इस पर जब ड्रॉप्स बनाऊंगा ना तब तुम्हें बताता हूँ ड्रॉप्स कैसे करते हैं, और तब देखना तुम्हें मज़ा आ जाएगा देखते हुए।
देखो मैं ना एक एक ग्रेप पे तो मैं ड्रॉप तुम्हें बताऊंगा बिल्कुल ढंग से कि कैसे करते हैं, बाकी ना बाकी मतलब और दो तीन जगह बताऊंगा और फिर तुम्हें खुद करना है। जैसे देखो जहाँ पे ग्रेप के बीचों बीच वाला एरिया है, आसपास मतलब बीचों बीच वाला एरिया है, तो यहाँ पे ना सबसे पहले ना तुम मतलब नीचे ना एक डार्क सी लाइन दे दो वॉयलेट कलर से, और उसके बाद देखो उसके ऊपर वाइट कर दो हल्का, ठीक है। और उस वाइट को ना हल्का सा वॉयलेट से मिक्स करो, और फिर ना उसके बाद ना मिक्स मतलब इसे जब तक करो जब तक मतलब तुम्हें ऐसा ना लगे कि वो थोड़ा बूंद टाइप बन चुका है तुम्हारा, ठीक है। और ज़्यादा इसे बहुत सीरियस लेने की ज़रूरत नहीं, बहुत आसान होता है ये, ठीक है। तो इसमें ज़्यादा कोई मतलब डरने घबराने की बात नहीं है, बहुत बहुत आसान है ये, ठीक है। अब देखते चलो तुम कैसे कर रहा हूँ मैं। जैसे देखो मैं ना हमेशा एक चीज़ देखो ध्यान से मैं कर रहा हूँ कि ना नीचे जो मतलब बूंद है उसके नीचे वाला जो एरिया मतलब बूंद का जो बेस होता है वहाँ पे मैंने डार्क करा है, मतलब वॉयलेट डार्क में करा है, और ऊपर ना ऊपर मैं हल्का वॉयलेट कर रहा हूँ वाइट के साथ मिक्स करके, और फिर वाइट वाइट दो दो वो दे रहा हूँ, मतलब दो लाइन्स दे रहा हूँ वाइट की, ठीक है। हर जगह यही करूँगा मैं ड्रॉप्स पे, ठीक है। और जैसे मतलब तुम्हारा ना जो बिल्कुल एज वाला ड्रॉप होगा ना, जो एज पे बनेगा वो ड्रॉप, वो उसमें बस तुम्हें वाइट कलर यूज़ करना है, और वाइट को ही हल्का करना है, वाइट को ही डार्क करना है, मतलब उन दोनों को यूज़ करना है। जस्ट देखो मैंने एज पे बनाया तो वो दोनों कैसे बने मेरे। अब देखो इसमें कैसे कर रहा हूँ मैं, बीच में वॉयलेट मैंने खुद कलर कराया, ना कि मतलब पीछे वाले मतलब ग्रेप का सहारा लिया उसमें। वॉयलेट खुद करो उस पर और फिर उसके ऊपर वाइट वाइट हल्के सा मतलब हल्का कर दो और थोड़ा थोड़ा फैला दो। अब देखो अब मैं जैसे एज पे कर रहा हूँ तो बस वाइट यूज़ करा इसमें मैंने, तो बहुत आसान होता है। देखो कितने आसानी से कर रहा हूँ मैं, मतलब पहले हल्का सा वाइट करो पानी मिक्स करके उसमें, तो वो हल्का वाइट होगा, है ना। फिर उसके ऊपर एक डार्क सी लाइन दे दो वाइट की, तो वो खुद ही बन जाएगा तुम्हारा ड्रॉप, वैसे ही सेम बन जाएगा असली सा, ठीक है। तो जगह के हिसाब से सेट करते हैं ड्रॉप। अब तुम्हें सारे Grapes देखो इसी प्रकार है ना, तो तुम्हें हर जगह जितने भी Grapes हैं तुम्हें सेम उसी तरीके से करना है, ओके। देखो इस पर भी मैं ड्रॉप्स कैसे कैसे कर रहा हूँ, बस देखो वाइट की यूज़ से कर रहा हूँ, क्योंकि तुम्हारा पीछे जो है वो तो पर्पल है ही, तो तुम सिंपल वाइट करोगे ना तो भी तुम्हारा वो ड्रॉप लगेगा। देखो मेरा लग रहा है ना, ठीक है। अब देखो, और तुम तुम्हें अगर वीडियो अच्छी लगी तो सब्सक्राइब कर देना, ठीक है, और लाइक वगैरह कर देना, और, और क्या बोलूँ, थैंक यू सो मच, ठीक है। और ये देखो ये कैसे मैं ऑरेंज कर रहा हूँ यहाँ पे, तो वो चीज़ ना तुम्हें करना। और एज पे देखो मैं वाइट करूँगा हल्का, तो देखो इससे realistic हो गया ना। अब देखो realistic ये।